अब बात करेंगे केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर की। जम्मू कश्मीर के चुनावी नतीजों से ये तो स्पष्ट हो गया है कि FarooqAbdullah की नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जबरदस्त वापसी की है और जनता का भरोसा भी जीता है। महबूबा मुफ्ती की जो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी यानी कि पीडीपी को जनता ने नकार दिया है, ये भी यहाँ पर साफ हो गया है। दूसरी तरफ तमाम कोशिशों के बावजूद बीजेपी अपनी पहुंच को जम्मू क्षेत्र से आगे बढ़ाने में नाकाम रही है। जम्मू कश्मीर की 90 विधानसभा सीटों से में जो है वो आधी से अधिक नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के खाते में जाती दिख रही है। साल 2019 में अनुच्छेद 370 और जम्मू कश्मीर का विशेष राज्य का दर्जा समाप्त होने के बाद से पहली बार जम्मू कश्मीर में चुनाव हुए। पिछला चुनाव 2014 में हुआ था। नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के बीच गठबंधन था, जबकि पिछली बार बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाने वाले महबूबा मुफ्ती की पीडीपी अकेले मैदान में उतरी थी। इससे सबसे ज्यादा नुकसान पीडीपी को ही हुआ है। पिछले चुनावों में 28 सीटें जीतने वाली पीडीपी का सुपड़ा साफ हो गया है और पार्टी सिर्फ 3 सीटों तक सिमट कर रह गई है। लोकसभा चुनाव में नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जम्मू कश्मीर की कुल 5 में से 2 सीटों पर जीत दर्ज की थी, जबकि उमर अब्दुल्ला बारामूला सीट पर इंजीनियर राशिद से बड़े अंतर से चुनाव हार गए थे। जम्मू क्षेत्र की बात करें तो जम्मू क्षेत्र की दोनों सीटों पर बीजेपी ने जीत हासिल की थी। जम्मू कश्मीर घाटी का क्षेत्रीय बंटवारा चुनाव नतीजों का ये संकेत भी है कि जम्मू के हिंदू बहुल इलाकों में बीजेपी को बढ़त है, जबकि कश्मीर घाटी में मुसलमान बहुत बहुल इलाकों में नेशनल कॉन्फ्रेंस गठबंधन को बढ़त मिली है। जम्मू कश्मीर के चुनावी नतीजों में क्षेत्रीय और धार्मिक आधार पर मतों में बंटवारा स्पष्ट नजर आ रहा है। जम्मू में हिंदू बहुल जिलों जैसे सांबा, उधमपुर, कठुआ में अधिकतर सीटें बीजेपी को मिली है, जबकि बीजेपी ने चुनाव अभियान के दौरान इन जिलों में पूरा दम लगाया था अपना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वयं ये 4 रैलियां यहां पर की, जबकि गृह मंत्री अमित शाह ने 14 रैलियां यहां पर की थी। देखिए, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने भी यहां पर जोर अपना लगाया था। जम्मू के बड़ी मुस्लिम आबादी वाले जिलों जैसे रजौरी और पुंछ में बीजेपी ने मुसलमान उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन इसका कोई खास असर नतीजों पर नजर नहीं आ रहा है। कश्मीर की 47 में से 42 सीटों पर नेशनल कॉन्फ्रेंस गठबंधन आगे है, जबकि पीडीपी को सिर्फ 3 सीटों पर बढ़त मिली है। समूचे कश्मीर क्षेत्र में बीजेपी खाता भी नहीं खोल पाई।
हालाँकि जम्मू की 43 में से 10 सीटों पर नेशनल कॉन्फ्रेंस गठबंधन को बढ़त है। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के प्रमुख FarooqAbdullah ने कहा कि लोगों ने अपना जनादेश दे दिया है, उन्होंने साबित यह कर दिया है कि उन्हें 5 अगस्त को लिया गया फैसला मंजूर नहीं है। उमर अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर के अगले मुख्यमंत्री होंगे, ये बात भी उन्होंने कही। क्या कुछ उन्होंने कहा, पहले आपको सुनवाते हैं।
मैं समझता हूँ लोगों ने हमारी बात सुनी और उस पर एतमाद किया। मैं लोगों का बेहद मशकूर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि हम उनकी उम्मीदों पे जो उनने हमें दिखाई हैं कि हम पूरा उतरे।
जो उम्मीद आपको लोगों पर है, आपकी तरफ से कौन सा भरोसा आप दिलाना चाहेंगे लोगों को, जो मिजरीज हैं उनमें, जो शिकवे शिकायतें हैं उनको दूर करने की?
सबसे बड़ी चीज़ ये है कि जो दबाव है उस दबाव को हमने ख़त्म करना है। ये पुलिस राज नहीं होगा, ये लोगों का राज होगा। यहाँ जो बेगुनाह जेलों में बंद हैं उनके लिए हम कोशिश करें कि उनको निकालें। आपके मीडिया के लोग जो सच बोलने के लिए अंदर हैं उनको बाहर निकालेंगे कि सच कायम रहना चाहिए, सच ही हमें आगे ले जाएगा और मीडिया आज़ाद होगा इंशाअल्लाह और मीडिया लिखेगा। मगर सिर्फ एक चीज़ मैं मीडिया से गुजारिश करूंगा, नफरतों को नहीं ब-, नहीं दिखाना है। हमने मोहब्बतें बढ़ानी है, हिंदू मुसलमान में एतबार पैदा करना है, वही सबसे बड़ी चीज़ है।
रेस्टोरेशन ऑफ स्टेटहुड एंड
जी हाँ, ये बहुत बहुत ज़रूरी है। इसमें मुझे उम्मीद है कि हमारे जो गठबंधन के लोग हैं, जो इंडियन अलायंस है, वो हमारे साथ इसके लिए बराबर की जंग लड़ेंगे कि स्टेटहुड जल्दी से जल्दी यहाँ पे वापस आया जाए।
हरियाणा में कांग्रेस आज भी खो गई।
मुझे अफसोस है इस बात का, बेहद अफसोस है, क्योंकि वो जीतना चा-, जीतना हमें पूरा पता था वो जीतेंगे, मगर मेरे ख्याल से इंटरनल डिस्प्यूट जो उनमें थे उसने टोल दिखाया है।
सीएम कैंडिडेट की सूरत में हम किसको देखेंगे? सीएम कैंडिडेट की सूरत?
मैं समझता हूँ उमर अब्दुल्ला जो है वो सीएम बनेंगे।
तो अभी आपने सुना है कि पत्रकारों को नसीहत दी गई है कि जम्मू कश्मीर में हिंदू मुस्लिम ना करें। अब समझते हैं कि अनुच्छेद 370 का फैक्टर क्या है। बीजेपी ने मुस्लिम बहुल सीटों पर मुसलमान उम्मीदवारों को ये सोचकर टिकट दिया था कि उनका कोर हिंदू वोट बैंक साथ रहेगा, जबकि मुसलमान होने की वजह से उम्मीदवारों को मुसलमान वोट भी मिल जाएंगे, लेकिन नतीजों में ऐसा नहीं होता दिख रहा है। मुसलमान वोटरों ने बीजेपी को खारिज कर दिया और विशेषज्ञ ये मानते हैं कि अनुच्छेद 370 समाप्त होने के बाद से जम्मू कश्मीर में लोगों में डर और नौकरियों और साथ ही जमीन पर मालिकाने हक को लेकर चिंताएं बढ़ी है। हालांकि यहां पर जो है वोट बंट सकते थे, ये भी अनुमान जताया जा रहा था। कश्मीर क्षेत्र के नतीजों से ये संदेश उभर कर आ रहा है कि लोग 370।
हटाए जाने का जवाब मतदान में दे रहे हैं। लोगों ने नेशनल कॉन्फ्रेंस में ये भरोसा जताया कि ये क्षेत्र पार्टी बीजेपी की नीतियों का जवाब दे सकता है। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जम्मू कश्मीर का राज्य का दर्जा वापस हासिल करने के लिए जद्दोजहद करने का वायदा किया है। विशेषज्ञ ये भी मान रहे हैं कि जम्मू कश्मीर में चुनावों से पहले नेशनल कॉन्फ्रेंस या कांग्रेस के समर्थन में कोई लहर नजर नहीं आ रही थी, लेकिन नतीजे स्पष्ट रूप से इस गठबंधन की तरफ गए। इसकी वजह बताते हुए तारीख बढ़ सकती है। 370 के बाद जो बदलाव जम्मू कश्मीर में हुआ, उस माहौल में बीजेपी के खिलाफ सिर्फ एक ही पार्टी खड़ी रही, वो है नेशनल कॉन्फ्रेंस।